बहनों ने ये ठाना है, सपा को भगाना है।
Mayawati की सरकार में सिर्फ मूर्तियां बनी और उन मूर्तियों पर पर्स लटके।
बहनों के सम्मान में योगी जी फिर से है मैदान में।
Akhilesh Yadav को तो सपने में कृष्ण भगवान आ रहे हैं।
राधा क्यों नहीं दिखाई?
उससे पहले क्यों ना आए?
उनको राधा नहीं दिखाई दे रही, खाली कृष्ण दिखाई दे रहे।
जब कंस जी का वध होने वाला था तो उन्हें श्री कृष्ण भगवान रोज रोज स्वप्न में आते थे, क्योंकि उनका अंतिम समय था।
अच्छा, Akhilesh Yadav तो ये भी कह रहे हैं कि 300 यूनिट फ्री बिजली देंगे।
इस सरकार में बिजली कितनी आती थी जो वो फ्री देंगे? गुंडे तो योगी जी ने या तो अंदर कर दिए या ऊपर कर दिए। योगी जी ने बेघरों को घर दिया है, हम उनको गद्दी देंगे।
नमस्कार, capital TV का खास शो लड़की हूँ लड़ सकती हूँ देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पूजा। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं, तारीखों का भी ऐलान हो चुका है। हर पार्टी एक्शन मोड में तो है ही, लेकिन जमीनी हकीकत क्या है उसे ही टटोलने के लिए capital TV की टीम पहुंची है हापुड़ में। हमारे साथ कुछ महिलाएं भी मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का। लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए तो तमाम दावे किए जाते हैं, तमाम वादे किए जाते हैं, पर जमीनी हकीकत क्या है? क्या वाकई में महिलाएं सुरक्षित है या महिलाओं को अभी भी किसी भी बात का डर है, खौफ है? यही बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले कविता जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। महिलाओं को लेकर तो तमाम दावे किए जाते हैं, तमाम वादे किए जाते हैं, आप यहाँ पे सुरक्षित है या नहीं? या हापुड़ की महिलाओं, हापुड़ की लड़कियों की बात करें तो क्या लड़की हूँ लड़ सकती हूँ वाला सीन है या नहीं?
मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ। मैं Congress की उन नेता को बता देना चाहती हूँ, जब से योगी जी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनी है, हम बहनों के सम्मान के लिए उन्होंने शत प्रतिशत काम किया है। और आज पूरी की पूरी जो महिला पचास प्रतिशत की हमारी आबादी योगी जी को पुनः मुख्यमंत्री 2022 में देखना चाहती है।
जी, Congress की तरफ से एक वैसे थीम भी दिया गया है, हालांकि हमारे शो का भी नाम वही है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। तो Congress तो बार बार कह रही है, Priyanka Gandhi कह रही हैं कि मैं लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, और महिलाओं को चालीस परसेंटेज उन्होंने टिकट का भी ऐलान कर दिया है।
देखिए, Congress तो पहले से ही वादे करती आई है और कभी आपने देखा होगा उसने वादे तो कभी पूरे नहीं किए हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी, योगी जी हों या मोदी जी हों, उन्होंने जितने भी वादे किए वो अपनी जव, जवान पे खरे उतरे। उनकी कथनी और करनी में कोई फ़र्क नहीं हुआ। आप देखिए महिलाओं को उनके शासन में कितनी किस तरह से सुरक्षा मिल रही है। आज हम महिला हैं, एक मैं साधारण गृहिणी हूँ, मैं परिवार की महिला हूँ, मुझे आज रात के समय, दिन के समय कहीं से भी मुझे आने जाने में, मैं अपने बच्चों के पास जाती हूँ मिलने कॉलेज में कहीं भी, तो मुझे कोई डर नहीं होता मेरी बेटी का कब ट्यूशन से आ रही है कब नहीं आ रही है, कोई डर नहीं
चलिए, आप लोगों में बहुत सारी ऐसी महिला होंगी जिसकी जी।
लड़, लड़की हूँ मैं, लड़ सकती हूँ, उस पर एक बात कहना चाहती हूँ।
जी।
जैसा कि उन्होंने Congress की जो हमारी नेता हैं और वो कहती हैं मैं लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, वो सत्तर साल से Congress ने जो शासन किया वो जब कहाँ थी? जब उनकी दादी जी इस देश की प्रधानमंत्री थी, क्या उन्हें जब बेटियां नहीं दिखाई दी? उसके बाद उनके पिताजी का शासन रहा, क्या उन्हें जब बेटियां नहीं दिखाई दी? उनके बाद उनकी माँ राष्ट्रीय अध्यक्ष रही Congress की, क्या जब उन्हें महिलाएं नहीं दिखाई दी? आज वो जानती है योगी, आज योगी राज में सुशासन है, आज महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए स्वावलंबी
पर Akhilesh Yadav तो कह रहे हैं कि योगी के राज में महिलाएं सुरक्षित नहीं है।
योगी जी के राज में महिलाएं बहुत सुरक्षित हैं। Congress ने बहुत काम करा, झूठे झूठे वादे करना और उनको पूरा ना करना, ये Congress की थीम है। और जब से हमने हमने देखा योगी जी को वादे नहीं करते, वो पूरा करते हैं, वो कुछ कहते नहीं है, करके दिखाते हैं। आज हमारी बेटियां इतनी सुरक्षित हैं, हम उनको स्कूल भेजकर, कॉलेज भेजकर, बाहर पढ़ने भेजकर हम जरा से भी असुरक्षित महसूस नहीं करते। योगी जी जिंदाबाद।
चलिए देखिए, capital TV की टीम पहुंची है हापुड़, तो हापुड़ में आप में से बहुत सारी ऐसी महिलाएं होंगी कि जिनकी जवान बेटियां भी होंगी, तो आप अपनी बेटियों को यहाँ पे सुरक्षित महसूस करती हैं?
बिल्कुल सुरक्षित महसूस करते हैं, सुरक्षा में कोई कमी नहीं है और जनता फिर से चाहती है कि योगी जी द्वारा 2022 में फुल विक्ट्री के साथ आए और हम उनका स्वागत करें।
अगर Priyanka Gandhi की बात करें तो वो स्कूटी का ऐलान करती हैं, लैपटॉप का ऐलान करती हैं, बड़े-बड़े वादे तो किए जा रहे हैं।
बहनें, हम, हम नहीं,
झूठे वादे हैं। इससे पहले स्कूट और कोई कोई कुछ नहीं था, लैपटॉप नहीं था, कुछ नहीं था।
Congress सरकार झूठी, Akhilesh सरकार झूठी।
अब क्यों है? अब क्यों है? पहले
हमें मुफ्त की आदत नहीं है, हम स्वावलंबी बन के आज जो सशक्तिकरण की जो एक मिसाल योगी जी मोदी जी ने पेश की है, वो हम महिलाएं आज सशक्त होके, चाहे वो स्वयं सहायता समूह के माध्यम से हो, चाहे अन्य योजनाओं के माध्यम से, हमारी बेटियों को इतना स्वावलंबी बना दिया, हमें किसी की स्कूटी की जरूरत नहीं है।
आज की महिलाएं सशक्त हैं, वो कोई फ्री के ये उनको फ्री के ऐसे चक्कर में नहीं आना चाहती। वो चाहती है कि हम सशक्त हैं
और फिर
हमारा सम्मान चाहिए,
और आज हमारा सम्मान है। और महिला शक्ति जिसके साथ होती है वो सरकार भाजपा में, भाजपा की सरकार है, पूरी महिला शक्ति।
और जितना सम्मान
मैं एक बात और कहना चाहूंगी, आपने देखा होगा महिला एक सब्जी भी लेती है ना, तो ऐसी सब्जी लेती है जो पौष्टिक भी होती है और इकोनॉमिकल भी होती है। वो जब अपने परिवार के इतना ध्यान रखती है तो अपने देश को ऐसे हाथों में बिल्कुल नहीं दे सकती जिस देश में महिला सुरक्षित ना हो।
बिल्कुल विरोधी ताकतों को हम नहीं आने देंगे।
अच्छा, अगर महिलाओं के लिए बहुत ज़्यादा जो टेंशन की बात होती है या पेरेंट्स के लिए होती है, वो ये होती है कि उनकी महिला पढ़े लिखे, बेटी की शिक्षा अच्छी हो, स्कूल की व्यवस्था या पढ़ाई लिखाई के साथ साथ अन्य महिलाओं से जुड़ी जो व्यवस्था है उसको लेकर हापुड़ में क्या स्थिति है? क्या जमीन में काम हुए हैं? केंद्र सरकार की तरफ से तो बहुत योजनाएं आई, जमीनी हकीकत क्या है?
जमीनी हकीकत ये समझिए, जब से हमारी सरकार आई है सबसे बड़ा नवोदय स्कूल हमारे यहाँ हमारी विधानसभा में बनने जा रहा है। कई सरकारी अस्पतालों को और कोरोना काल में जो दो साल से हमारा देश कोरोना काल जैसे उसमें जो हमारा उत्तर प्रदेश आज ऐसी स्थिति, मजबूत स्थिति में हम योगी जी की वजह से कि हम अपने परिवार को सुरक्षित रख पाए और मेडिकल सुविधा उत्तर प्रदेश की और हापुड़ की हमारे विधायक जी, चाहे हमारे चेयरमैन साहब, चाहे हमारे सांसद जी, सब ने मिलके यहाँ पे बहुत अच्छा विकास किया योगी जी के राज में।
और मेडिकल कॉलेज पहले पंद्रह थे सपा के टाइम में, जो अब लालच देते हैं और ये जिन्होंने गुंडा राज यहाँ अवेलेबल कराया, जिसको ख़त्म किया योगी जी ने। योगी जी ने मेडिकल का इतना ध्यान रखा, 59 मेडिकल कॉलेज उत्तर प्रदेश के अंदर।
पहले रेप जैसी घटनाएं बहुत ज्यादा सामने आती थी, हर दिन सुनने को मिलता था कि रेप हो रहे हैं, किसी महिला के साथ छेड़छाड़ हो गया। क्या इसमें कोई बदलाव महसूस कर रही है?
बहुत बदलाव हो रहा है। और आप ये देखिए, सपा के काल काल में अखिलेश खुलेआम ये कह रहा है कि जितने भी योगी ने बुलडोजर चलाए हैं मैं उनके घर बनवाऊंगा। मतलब गुंडों पे ही तो चलाए उन्होंने, नॉर्मल आदमी पे तो चलाए नहीं है। साफ साफ है क्या होने वाला है, तो साफ दिख रहा है कि गुंडा राज आने वाला है अगर वो आ गया तो, और वो हम होने नहीं देंगे।
हम होने नहीं देंगे। योगी सरकार में बहनें, हमारी जो बहनें हैं वो सशक्त हैं। अब मिशन
जी, आपने कुछ कहा?
ये बहनों ने ये ठाना है, सपा को भगाना है,
योगी जी को लाना है, मोदी जी को लाना है।
योगी जी को दोबारा लाना है, योगी जी।
योगी जी को दोबारा से लाना है।
सपा की सरकार में गुंडा राज था और Mayawati की सरकार में सिर्फ वो मूर्तियां बनी और उन मूर्तियों पर पर्स लटके, सिर्फ एक विकास हुआ उनके राज में। और मोदी जी के राज में,
लेकिन लोग कहते हैं कि उत्तर प्रदेश की महिलाएं Mayawati दीदी को बहुत सपोर्ट करती हैं।
ये सब गलत, ये सब गलत है। वहाँ तो विकास ही मूर्तियों का हुआ। आप नहीं यकीन मानते, लखनऊ जाइए, वहाँ देखिए सिर्फ मूर्तियां ही मूर्तियां मिलती उनके राज में। और योगी जी के राज में महिलाएं सुरक्षित हैं, हम खुले हम कहीं भी रात को भी किसी भी टाइम चले जाओ, महिलाओं को कोई डर नहीं है इस टाइम।
आ चुका है योगी जी के राज में राम राज आ चुका है, अयोध्या मंदिर बनने जा रहा है।
अच्छा, हम अयोध्या मंदिर की इन्होंने जिक्र की, मैं बताऊंगी जी, मैं आपके पास आऊंगी। महिलाओं के लिए पूजा पाठ, आस्था, विश्वास, ये बहुत बड़ी बात होती है। एक तरफ अयोध्या में भव्य राम मंदिर, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, अब मथुरा की भी बात हो रही है, तो क्या सपने पूरे हो रहे हैं?
तो मैं एक बात और कहना चाहूंगी कि नारी सशक्तिकरण पर इतना जोर हमारे योगी जी दे रहे हैं कि मैं कितनी सारी कांस्टेबल मेरे घर आकर और मैंने कॉलोनी कॉलोनी में जाकर महिलाओं को, बेटियों को साथ साथ नंबर दिए। आप यदि देर से आ रही हैं तो आज योगी जी के द्वारा महिला कांस्टेबल वहीं पहुंचती है। यदि दस बज गए हैं, उनके पति नहीं है, उनके भाई नहीं है, उनके साथ कोई नहीं है, तो घर पहुंचा कर आ रही हैं। इतना कुछ कर रहे हैं हमारे योगी।
तो भव्य राम मंदिर का भी सपना पूरा हो गया है, मथुरा का सपना देख रही हैं?
सपना हो गया, योगी सरकार ने बनाया अयोध्या का मंदिर और काशी का मंदिर, अब मथुरा की बारी है। हमारी बहन बेटे आज सुरक्षित है, नहीं गुंडे स्कूलों पर खड़े रहते थे और लड़कियां निकलने से बहुत परेशान थी, रात में दिन में किसी भी समय उनके घर वाले उन्हें लेने जाते थे। आज बहुत सुरक्षित है। मोदी जी जिंदाबाद।
तो मथुरा के मंदिर का सपना आप भी देख रहे हैं?
हाँ जी, बिल्कुल देख रहे हैं। और मथुरा के सपना देखते देखते हम जनसंख्या समाधान फाउंडेशन का भी हमारे मोदी योगी जी काम करेंगे उस पर।
और आ, मतलब हम लोग सब सुरक्षित हैं।
तो दस जी ए, अब तो अब आप ये बताइए दस तारीख को किसकी सरकार बना रही हैं आप?
दस तारीख को योगी जी की सरकार बनेगी। बहुमत
नारी का सम्मान करेगा वही शासन में आएगा, जो नारी का सम्मान करेगा वही शासन में आएगा, वरना नारी इनको सम्मान।
कहते हैं कि महिला महिला बहुत
बहनों के सम्मान में योगी जी फिर से है मैदान में और हम योगी जी को लाके रहेंगे। महिलाओं ने ठाना है योगी जी को दोबारा लाना।
और पूजा जी, पूजा जी, मिशन शक्ति, शक्ति माने शक्ति स्वरूप, शक्ति स्वरूपा। हम बहनें, हम महिलाएं, हम सनातन शक्ति, सनातन धर्म को मानने वाली बहनें। और जब शक्ति की बात की तो योगी जी ने की, और मिशन शक्ति, चाहे कोई भी शक्ति, शक्ति स्वरूपा महिलाएं योगी जी के साथ है। और
जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। दोबारा सरकार बनेगी और योगी जी की सरकार बनेगी।
चलिए देखिए, अब Congress की भी जरा बात कर लेते हैं, क्योंकि Priyanka Gandhi ने चुनाव से पहले ये कह दिया कि 40 प्रतिशत वो वोट जो है वो महि, टिकट महिलाओं को देंगी।
एक बात मैं इस पे कहना चाहूंगी बहन जी, मुझे बताइए 2017 में उन्होंने कितने परसेंट महिलाओं का टिकट दिया? उन्होंने बताइए इससे पहले लोकसभा चुनाव में क्या परसेंट महिलाएं उतारी? और भाजपा का इतिहास रहा है महिलाओं को सम्मान में आज सबसे ज्यादा मेरी आ, सबसे ज्यादा योगी जी और मोदी जी की कैबिनेट में मंत्री है महिलाएं। आप बताइए ना महिलाओं का इतिहास क्या है?
और सबसे बड़ी बात, आज जो बहनें हैं वो सशक्त है, उनको ये लॉलीपॉप नहीं चाहिए, उन्हें Priyanka Gandhi की कोई लॉलीपॉप नहीं चाहिए, वो सशक्त है।
तो आपको भी लगता है कि Priyanka Gandhi लॉलीपॉप दे रही है?
बिल्कुल, Priyanka Gandhi लॉलीपॉप दे रही है, लेकिन एक चीज और है, जितनी भी यो मोदी सरकार ने योजना चलाई है वो सब महिलाओं के नाम पे हैं और उसी को देखते हुए वो भी महिलाओं को लॉलीपॉप दे रही हैं, लेकिन वो झूठे वादे करती हैं, वो झूठी हैं। अगर कुछ करने वाले हैं
और मुलायम सिंह यादव जी जो कहते हैं लड़के हैं उनसे गलती हो जाती है, वो क्या महिलाओं को सुरक्षित रखेंगे? ये केवल योगी जी हैं जो मिशन शक्ति जैसे कार्यक्रम चला सकते हैं और जो हम बहनों को सशक्तिकरण करने के लिए दिन रात एकजुट है।
हर समय कार्य करते रहते हैं हमारी सुरक्षा के लिए। वो तो कहते हैं कि गलती हो
तो धर्म का मुद्दा, मैंने आपको यही कहा कि महिलाएं हैं जो
धर्म, धर्म सनातन संस्कृति।
दूसरी बात ये कि जब राम मंदिर के लिए एफर्ट्स किए जा रहे थे तो उस वक्त वही मुलायम जी थे जिन्होंने जिन्होंने राम भक्तों पर गोलियां चलवाई थी।
आप देखिए योगी जी,
क्या वो सुरक्षा थी? वो बेचारे निर्दोषों पे गोलियां चलवाई थी, कितनी गलत बात थी। राम जी, राम जी का सपना जो हमारा आज पूरा हुआ है वो योगी सरकार ने पूरा किया है।
अच्छा, मन कितना प्रफुल्लित हो जाता है जब आप एक तरफ अयोध्या मंदिर देखती हैं, दूसरी तरफ काशी विश्वनाथ। महिलाओं के लिए महिलाएं ज्यादा आस्था से जुड़ी रहती है, तो ऐसे में दिल से क्या आवाज निकलती है?
हमारा तो सिर्फ एक ही स्वप्न पूरा होता है कि आज हमारी जो सनातन संस्कृति जो पिछड़ चुकी थी, जो वो लुप्त हो चुकी थी, आज वो योगी।
पर Akhilesh Yadav को तो सपने में कृष्ण भगवान आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि कृष्ण जी सपने में कह रहे हैं कि
क्यों आ रहे राधा क्यों नहीं दिखाई दे रही?
उससे पहले क्यों ना आए?
उनको राधा नहीं दिखाई दे रही, खाली कृष्ण दिखाई दे रहे।
मोदी सरकार ने हमें पानी दिया, बिजली दी, हम पानी से बहुत परेशान थे।
हमें तो योगी दिखाई दे रहे, हमें तो योगी।
हमें
मृत्यु से पहले कंस को भी नजर आए थे कृष्ण जी।
जब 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 कान्हा जी, जब कंस जी का वध होने वाला था तो उन्हें श्री कृष्ण भगवान रोज रोज स्वप्न में आते थे, क्योंकि उनका अंतिम समय था। अखिलेश जी, आपका सुपड़ा साफ है।
अब अब अखिलेश जी को किस नजर नहीं आएंगे तो और किसको आएंगे?
अखिलेश जी का तो सुपड़ा साफ है।
अच्छा, Akhilesh Yadav कहते हैं कि बार-बार बीजेपी की तरफ से कहा जाता है कि परिवारवाद परिवारवाद, लेकिन Akhilesh Yadav कहते हैं योगी मोदी को कि जिनका कोई परिवार ही नहीं है वो परिवार का सुख और दुख दर्द क्या समझे।
देश उनके लिए परिवार है,
पूरा समाज परिवार है, उनके लिए पूरा देश
परिवार है उनका, तो बहुत बड़ा परिवार है ना। वो हमारे बारे में सोचते हैं, वो अपने बारे में सोचते हैं, इस वजह से हम तो योगी जी को लाएंगे।
उनकी सोच संकुचित है।
दीदी आप ये बताइए, हमें वो दिन भी याद है जब मुलायम सिंह की सरकार थी और गोलियां चलवा दी थी अयोध्या में, इतने लोग मरे थे कार सेवक, हमें वो दिन भी याद है।
हम अपनी सनातन संस्कृति के साथ कोई भी छेड़छाड़ करने वालों के और जो
अच्छा, Akhilesh Yadav तो ये भी कह रहे हैं कि 300 यूनिट फ्री बिजली देंगे, वादे बहुत हैं।
हमें उन्हें पता है, उन्हें
वो जो हम टैक्स देते हैं उसी टैक्स से तो वो हमें देंगे। हमारी
जब उनकी सरकार बनी थी उन्होंने जब क्यों नहीं दी बिजली फ्री? उन्होंने जब कुछ क्यों नहीं करा? वो आज
सरकार में बिजली कितनी आती थी जब वो फ्री देंगे? उन्होंने तो
हमारी तो हमारी तो 24 घंटे बिजली आती है। और सुनिए, जिस दिन योगी जी 2017 में मुख्यमंत्री बने, सबसे पहले उन्होंने बहनों के सम्मान में एंटी रोमियो स्क्वाड बनाया, क्योंकि वो जानते थे कि बेटी, अगर मेरी बेटी सुरक्षित है तो देश का सम्मान स्वाभिमान सुरक्षित है।
चलिए, आपसे भी एक सवाल पूछना चाहूंगी, आप सुरक्षित महसूस करती हैं? आपका परिवार सुरक्षित?
मैं घरेलू महिला हूँ, मेरी दो बेटियां हैं, मैं अपने आप को सुरक्षा महसूस करती हूँ।
अच्छा, आप में से कोई है जो जॉब करता हो कहीं, या आप लोग सारे फीमेल?
मैं एडवोकेट हूँ और मैं महिलाओं पर ही काम करती हूँ। तो मैंने देखा कि आज बेटियों को कोई डर नहीं है, उनको ये नहीं कि साथ में भाई को कहीं लेकर जाना है, अब वो अकेले स्वयं जा सकती हैं। उनको डर नहीं है कि सड़क पे चार गुंडे खड़े होंगे, वो उनको छेड़ेंगे और कल उनके माता पिता उन्हें स्कूल नहीं जाने देंगे। आज वो पूरी तरह सुरक्षित है।
को तैयार है, गुंडों की तो शामत आ गई।
गुंडे तो योगी जी ने या तो अंदर कर दिए या ऊपर कर दिए।
यही कहेंगे प्रभु श्री राम।
मैं समाज सेविका हूँ और मैं समाज में जाके गरीब बस्तियों में जाती हूँ जहाँ बेटियाँ होती हैं जिनको पढ़ाई की ज़रूरत होती है, कपड़ों की, लत्ता सब जगह। लेकिन मैंने देखा और सरकार में जब इनको लोगों को कुछ नहीं मिलता था, आज मैं जाती हूँ तो बेटियाँ इतनी सुंदर ढंग से अच्छे कपड़े पहन के अच्छा खाना खाते हैं, सब तरीके से उन्हें सुविधा मिलती है, स्कूल में भी सब सुविधा है। आप बताइए कि इस राज्य में, योगी जी के राज्य में कोई बेटी ये कह दे मैं असुरक्षित हूँ तो मैं आप, आप जो कहें मैं वो करूँ।
हर बेटी सुरक्षित है, हर माँ।
चलिए, बल्कि और महिलाओं को यही चाहिए कि महिलाएं सुरक्षित रहें।
महिलाएं चूल्हे पर रोटी बनाती थी, किसी सरकार ने नहीं सोचा। मोदी जी ने, योगी जी ने सोचा, उज्ज्वला गैस कनेक्शन दिया। महिलाएं आज आज जो टीबी की बीमार हो जाती थी, आज गैस पे खाना बनाती है, अपने को सुरक्षित और बढ़िया महसूस करती हैं।
हर माँ जब बेटी घर से बाहर जाती तो पहले माँ धुक धुक करती थी और टाइम देखती थी शाम हो गई।
राशन भी बंद कर दिया। हाँ,
आज माँ घड़ी नहीं देखती है, कहती मेरी मम्मी
Congress Congress सरकार ने राशन भी बंद कर दिया। मोदी जी योगी जी हमें दो दो बार राशन दे रहे हैं, तेल दे रहे हैं, चीनी दे रहे हैं, रिफाइंड दे रहे हैं, चने।
कोरोना काल में कोई भूखा नहीं था।
चलिए चलिए, कोरोना कोरोना काल का आप लोगों ने जिक्र किया, मैं आप लोगों से यही पूछना चाहती हूँ कि कोविड के ड्यूरेशन में वैक्सीनेशन को लेकर बात हो या अलग-अलग सुविधाओं को लेकर बात हो, कोविड प्रोटोकॉल हो, वैक्सीनेशन हो, इसमें कोई दिक्कत परेशानी कोई?
परसेंट भी नहीं, घर से बुला बुला करके हमें लोग ले गए, लोग ले गए कि आप आइए और वैक्सीनेशन कराइए। कॉल्स आए हॉस्पिटल से, कितनी ऐसी सुविधा आराम से गए लगवा कर आए। और आज बच्चों को लग रही है, स्कूल से फोन आ रहे हैं।
आप लोगों ने अपने बच्चों को वैक्सीनेशन करा लिया? कितनी महिलाएं हाथ उठाइए, स्कूल से वैक्सीनेशन लग गया? हाँ, तो बच्चों का भी वैक्सीनेशन पूरा हो गया। कोई किस
मेरे दो बेटे बड़े हैं।
थर्ड थर्ड भी
तीसरी, तीसरी थर्ड डोज लग गई मुझे,
आपको थर्ड डोज भी लग गई, मतलब बूस्टर भी ले लिया आपने।
तीसरा भी ले लिया। और जो वो कर रहे हैं शायद कोई सरकार नहीं कर सकती। मैं ये देख रही हूँ कि जो सशक्तिकरण।
आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। पर जाते जाते एक सवाल मैं आपसे पूछूंगी, 10 तारीख को ये तय हो जाएगा कि यूपी का मुख्यमंत्री कौन बनेगा, आप लोगों के हिसाब से क्या लगता है आपका मुखिया कौन?
योगी जी, हम बहनें योगी जी, योगी जी और।
योगी जी को लाना चाहते हैं, योगी जी ही बनेंगे और पूर्ण बहुमत के साथ बनेंगे, क्योंकि दिल्ली यहाँ की हापुड़ की।
योगी जी ने बेघरों को घर दिया है, हम उनको गद्दी देंगे।
वाह वाह, बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का बातचीत करने के लिए। तो इस वक्त मैं मौजूद थी हापुड़ में और हापुड़ की महिलाओं के बारे, बारे में आपने जाना कि जो केंद्र सरकार की तरफ से योजनाएं लागू की गई हैं उसको ज़मीनी हकीकत में किस तरह से, अ, योगी जी ने इम्प्लीमेंट किया है, हापुड़ में स्थिति क्या है, हापुड़ में महिलाएं कितनी ज़्यादा सुरक्षित हैं, कितनी ज़्यादा अपने आप को असुरक्षित महसूस करती हैं। तो कुल मिलाकर ये जितनी भी महिलाएं हैं उनका यही कहना है कि महिलाओं को यही चाहिए कि घर में दो वक्त की रोटी मिले, जिसको लेकर किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो, वो भी मिल रही है। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे माफियाओं का डर जो है वो खत्म हुआ है, चोर डकैती ये सब चीज़ें खत्म हुई है और महिलाएं यहाँ पे अपने आप को 100% सुरक्षित महसूस करती है। तो इनका तो वोट योगी जी को ही जा रहा है, वो योगी जी को ही एक बार फिर से यूपी के मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं। पर देखने वाली बात ये होगी कि 10 तारीख को किसके सर पे सजेगा ताज, कौन बनेगा यूपी का मुख्यमंत्री। अलग-अलग जगहों पे जाएंगे, आपको अपने इस खास शो मैं लड़की हूँ लड़ सकती हूँ के जरिए महिलाओं की भावनाओं को बताएंगे कि महिलाएं क्या सोचती है, उनका क्या विचार है और 2022 में उत्तर प्रदेश एक नया उत्तर प्रदेश बनेगा या नहीं। इस खास शो में फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.